अब Ashok Choudhary जी को एक भूमिहार जाति से इतनी पीड़ा है तो हम जाति तो अपना बदल नहीं सकते।
पॉलिटिक्स भूमिहारों से दूर जाती हुई नजर आ रही है। दो हज़ार उन्नीस में चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जीत गए, चौबीस में भी उन्हीं को टिकट मिल गया, सुरेंद्र यादव जीत गए। अब भूमिहार वहां से दूर जा रहा है।
नहीं नहीं, भूमिहार कभी दूर नहीं जाएगा, ये लड़ाकू जात है, सुन लीजिए आप। उत्थान पतन तो जीवन का अंग है। हम भी बारह चुनाव जीते हैं, दो चुनाव से मेरा बेटा हार रहा है, तो थोड़े हम आउट हो गए पॉलिटिक्स से। तो राजनीति का उत्थान और पतन किसी व्यक्ति कहने से, किसी मंत्री कहने से न वहाँ आपसी फूट होना है। मैंने पहले भी कहा है कि जहानाबाद के लोग, गया के लोग, अरवल के लोग, नवादा के लोग, औरंगाबाद के लोग जो रहने वाले हैं, उनको ये इल्म मालूम है, ये कला मालूम है। तो मैंने नीतीश जी से साफ साफ कहा, bihar में हमको कहीं भेज दीजिए, जहानाबाद Jagdish Sharma कुर्ता फड़वाने नहीं जाएगा, और मैं नहीं गया। भूमिहारों ने कहा, चूंकि भूमिहार का सीट रहा है, जिस जात का सीट रहा उसको काटिएगा तो उसको पीड़ा होगा।
जहानाबाद जनता दल यूनाइटेड दो भागों में बंटता हुआ नजर आ रहा है। एक तरफ Nitish Kumar के करीबी मंत्री Ashok Choudhary हैं, तो दूसरे तरफ जहानाबाद के सियासत में दमखम रखने वाले पूर्व सांसद Jagdish Sharma हैं। Ashok Choudhary कल जहानाबाद में एक कार्यक्रम के दौरान वहां के भूमिहारों को टारगेट करते हुए खूब सुनाया है। हमारे साथ पूर्व सांसद Jagdish Sharma हैं। Ashok Choudhary जहानाबाद कार्यक्रम में जाते हैं, आपके ऊपर आरोप लगाते हैं कि चुनाव के समय आप दिल्ली बम्बे भाग गए थे।
मैंने भी सुना है उनका बयान, और ये बहुत ही अत्यंत दुखद बयान है उनका, पीड़ादायक भी है और निंदनीय भी है। एक सम्मानित मंत्री जो संविधान की शपथ लेते हैं, उस शपथ में जो मूल बात है शपथ का, कि चाहे जिस जाति का हो, जिस धर्म का हो, जिस समुदाय का हो, जिस संप्रदाय का हो, सबके साथ न्याय के साथ उनके कल्याण का काम करना है। ये सच्चाई है, bihar में जातियां हैं, और हम लोग राजनीति के जिस पाठशाला से आए, उस पाठशाला में सभी जाति, धर्म, संप्रदाय, वर्ग को एक साथ लेकर चलने की शिक्षा मुझको मिली है। मैं उस पाठशाला से आया हूँ राजनीति के, और मैंने भी एक लंबे अरसे तक राजनीति किया है, और सभी जात, सभी धर्म को साथ लेकर उनको पूरा पूरा मान और सम्मान देकर हमने राजनीति की है। अब इस जाति विशेष से माननीय Ashok Choudhary जी को क्या पीड़ा है, ये हम तो बयान कर नहीं सकते।
और जातीय जाति है bihar में, ये जातीय सच्चाई है और राजनीति भी जातीय आधार पर bihar में होते रही है। चाहे वो मंत्री बनाना हो, टिकट देना हो, सब जगह जातीय समीकरण का ख्याल रखा जाता है। हमने आज तक लगभग अड़तीस उनचालीस वर्षों तक हम असेंबली या पार्लियामेंट में रहे हैं, लेकिन एक एग्जाम्पल आपको जहानाबाद, जहां मेरा कार्य क्षेत्र रहा है, घोसी मेरा कार्य क्षेत्र रहा है, एक एग्जाम्पल नहीं मिलेगा कि मेरे द्वारा किसी जाति को कभी कोई तकलीफ हुआ। हमने उसका बराबर ध्यान रखा है और अपने राजनीतिक जीवन में हमसे जो कुछ बन पड़ा है उनके संकट काल में उनके विकास के लिए Jagdish Sharma सदा तत्पर रहे हैं। अब Ashok Choudhary जी को एक भूमिहार जाति से इतनी पीड़ा है तो हम जाति तो अपना बदल नहीं सकते, ये सच्चाई है। हाँ, हम सब जात के साथ लेकर चलने वाले लोग हैं, लेकिन हमारी जाति जो है उसमें हम अपने बदलाव नहीं कर सकते। तो अब उनके मन में क्या बात है, इस जाति ने क्या नुकसान उनका किया है, ये तो Ashok Choudhary बता सकते हैं। जहाँ तक मेरे बम्बे, दिल्ली, कलकत्ता जाने की बात है, तो ये सही बात है कि मैं Nitish Kumar जी के यहाँ राहुल के टिकट के लिए गया था। जहानाबाद संसदीय क्षेत्र बामन से एक पक्ष में भूमिहार लड़ते रहा है, उन्नीस अपवाद है। लेकिन जब उन्नीस अपवाद हुआ तब भी हम लोगों ने चंद्रवंशी जी के लिए, हम तो नहीं थे, राहुल थे, और इसके गवाह माननीय केंद्रीय मंत्री आदरणीय ललन बाबू हैं। वो राहुल को साथ लेकर भूमिहारों की गाली सुनते हुए भी काफी वोट ट्रांसफर कराया चंद्रवंशी जी के पक्ष में, और चंद्रवंशी जी को विजय श्री मिला। लेकिन जब मैं चंद्रवंशी जी के जीतने के बाद माननीय मुख्यमंत्री जी से मिला था तो हमने कहा था कि वो सीट भूमिहारों का है। इस बार तो भूमिहारों ने वोट दे दिया, लेकिन उसके मन में कसक है, पीड़ा है। उन्होंने कहा आगे से इसका ख्याल रखा जाएगा। तो बी, बीस ये आपका चौबीस का चुनाव आ गया पार्लियामेंट का। मुझको लगता था और ऐसा हिंट भी मिल रहा था कि राहुल इस बार चुनाव लड़ेंगे, तो मैं मिलने गया मुख्यमंत्री जी से। ये बाईस लगभग एक आध दिन का गड़बड़ हो सकता है, बाईस मार्च का बात।
मैंने उनसे निवेदन किया और पूछा कि राहुल को टिकट दिया जा रहा है कि नहीं, कहा कि नहीं। तो हमने कहा उनको कि आपके दो मंत्री हैं विश्वसनीय यहाँ मौजूद, विजय चौधरी और संजय झा जी। उनको आप पांच गांव जहानाबाद का, पांच गांव, भूमिहार का गांव छोड़ दीजिए, मुसलमान का गांव छोड़ दीजिए, यादव का गांव छोड़ दीजिए, और पांच गांव चाहे वो अति पिछड़ा का हो, पिछड़ा का हो, किसी जाति का हो, दोनों को भेज दीजिए। अगर लोग चंद्रवंशी जी के पक्ष में बयान करते हैं, उनको आशीर्वाद देने की बात करते हैं, उनको टिकट दे दीजिए। और हम आए हैं राहुल के लिए, लेकिन अगर उनके पक्ष में लोग कहते हैं पांच गांव के लोग, वो भी तीन जात छोड़ के, तो आप उनको टिकट दे दीजिए, हम मदद करेंगे। लेकिन अगर वो पांच गांव के लोग कहते हैं कि नहीं, चंद्रवंशी जी ने कोई काम नहीं किया है, कोई कांटेक्ट नहीं रखा है, कोई संपर्क नहीं रखा है, तो हम आए हैं राहुल के लिए, राहुल, लेकिन राहुल को छोड़कर आप किसी जात किसी व्यक्ति को टिकट दे दीजिए, हम ईमानदारी से जो मेरी क्षमता होगी उससे हम मदद करेंगे। नीतीश जी ने कहा हमने तय कर दिया है चंद्रवंशी ही चुनाव लड़ेंगे। तो हमने जरूर कहा कि उन चुनाव लड़ेंगे तो जहानाबाद में हम गाली सुनने नहीं जाएंगे। जहानाबाद का लोग यही कह रहा है कि 2019 के चुनाव में इजारा बेटा इनका राहुल करवा दिया चंद्रवंशी को जितवा के। अब बाप अगर केवाला करने आवेंगे इस बार चंद्रवंशी के लिए तो उनको हम लोग अपमानित करने में नहीं बाज आवेंगे। तो मैंने नीतीश जी से साफ साफ कहा, bihar में हमको कहीं भेज दीजिए, जहानाबाद Jagdish Sharma कुर्ता फड़वाने नहीं जाएगा, और मैं नहीं गया।
जहानाबाद के लोगों ने आपको कहा कि आप इजारा और केवाला कर रहे हैं, क्या भूमिहारों ने वहाँ के कहा?
ना ना, भूमिहार देखिए कहने लगे जाति सच्चाई है। भूमिहारों ने कहा, चूंकि भूमिहार का सीट रहा है, जिस जात का सीट रहा उसको काटिएगा तो उसको पीड़ा होगा, तो पीड़ा में लोगों ने कहा, और आप पूछ रहे हैं तो भूमिहार लोगों ने कहा, और हम जाते कहाँ, यहाँ तो सब जात के लोग वोट मांगते हैं जात के नाम पर जाकर, तो हमको भी भेजा जाता है भूमिहारे गांव में। तो हमने यही कहा कि हम केवल चुप रहेंगे, नहीं जाएंगे, न हम जाएंगे न राहुल जाएंगे। अगर इससे इतनी बड़ी पीड़ा हो गई Ashok Choudhary जी को, तो हम तो समझते हैं कि उनका जो बयान है वो जातीय विद्वेष विद्वेष फैलाने वाला बयान है, जो कहीं से क्षम्य नहीं है। और हम बताते हैं आपको कि मगध की धरती, खासकर जहानाबाद, अरवल, गया, औरंगाबाद, नवादा, यहाँ की जो धरती रही है वो सभी जातियों को जोड़कर चलने वाली धरती रही है। हम लोग उसमें विश्वास करने वाले हैं कि सभी जाति जब तक एक साथ नहीं होंगे, कोई चुनाव में मुखिया तो हो ही नहीं सकता, एमपी एमएलए कैसे होगा। इसलिए हम लोग किसी जाति विशेष के खिलाफ नहीं, उनके सब दिन मददगार रहे हैं और हम इसमें विश्वास करते हैं कि सभी जातियों को साथ लेकर चलेंगे तभी राजनीति में सफलता मिलेगी। हम लोग जाके पता करिए आप, चाहे वो दूसरे जात का गांव हो, सवर्णों का गांव हो, वहाँ चाहे महादलित हो, अति पिछड़ा हो, पिछड़ा हो, सबको बराबर सम्मान के साथ देखा जाता है।
Ashok Choudhary ये भी आरोप लगा रहे हैं कि जब Nitish Kumar अपनी योजनाओं को भूमिहार के गांव तक पहुंचाते हैं तो फिर भूमिहार अति पिछड़ा को वोट क्यों नहीं करता है, जब इतने वर्षों से अति पिछड़ा भूमिहार को वोट करते आ रहा है जहानाबाद में। लेकिन
अब ये, अब ये, ये तो उनके बात का कथन है, लेकिन सवाल उठता है कि अति पिछड़ा कहाँ लोग वोट नहीं करता है। लेकिन पार्लियामेंट में ऐसा होगा क्या कि जहाँ जातीय बाहुल का जहाँ टिकट मिलते रहा उसको टिकट जरा काट के देखे लोग। अति पिछड़ा हमसे अलग नहीं है, इनके कहने से बिलगाव नहीं होगा अति पिछड़ों में। अति पिछड़ा सवर्ण भूमिहारों का जो वहाँ संबंध है, बिल्कुल भाई भाई का संबंध है, भाईचारे का संबंध है, सौहार्द का संबंध है, बिल्कुल प्रेम का संबंध है।
जहानाबाद के जो पॉलिटिक्स है भूमिहारों से दूर जाती हुई नजर आ रही है। दो हज़ार उन्नीस में चंद्रेश्वर प्रसाद चंद्रवंशी जीत गए, चौबीस में भी उन्हीं को टिकट मिल गया, सुरेंद्र यादव जीत गए। अब भूमिहार वहां से दूर जा रहा है।
नहीं नहीं, भूमिहार कभी दूर नहीं जाएगा, ये लड़ाकू जात है, सुन लीजिए आप। उत्थान पतन तो जीवन का अंग है। हम भी बारह चुनाव जीते हैं, दो चुनाव से मेरा बेटा हार रहा है, तो थोड़े हम आउट हो गए पॉलिटिक्स से। तो राजनीति का उत्थान और पतन राजनीति का नियति है, राजनीति का अंग है। और हम बार बार कह रहे हैं कि हम लोग कभी जाति आधारित राजनीति नहीं किया है। हमको भी सभी जातियों ने वोट दिया है और सभी जातियों में आप चले जाइए, हमने उनके सम्मान में जो बना है खड़े रहे हैं और उनके लिए काम भी किया है।
Nitish Kumar 2019 में रामजतन सिन्हा भूमिहार जाति से हैं, उनको धोखा दिया, 24 में आपको धोखा दिया।
ना, हमको धोखा नहीं दिया उन्होंने, हम धोखा सब नहीं कहेंगे। हम तो इस बात को मानते हैं कि हम, हमको धोखा नहीं दिया, लेकिन जिस समाज का टिकट होना चाहिए था और जीतता जिस समाज का, एक सीट का नुकसान उनको हुआ।